इस बार 26 जन्वरी की परेड बहुत ही अध्भूत रही लेकिन सबसे ज़्यादा चर्चा परेड में विमेन पावर को देख कर हुई जब करतव्य पर्थ पर केंद्रिय सुरक्षा बनों और दिल्ली पुलीस की महिला टुकडियों ने कदमताल सुरु किया तो सभी गर्व से भर उठे महिला बैंड का मार देखकर उनका जबर्देस तानमिल देखकर देश विदेश में लोग जूम उठे इस बार परेड में मार्च करने वाले 20 दस्तों में से 11 दस्ते महिलाओं के ही थे हमने देखा कि जो जांकी निकली उसमें भी सभी महिला कलाकारी थी जो सांस्कृतिक कारकम है उसमें भी करीब डेड़ हजार बेटियों ने हिस्सा लिया था कई महिला कलाकार संख नादस्वरम और नागदा जैसे भारतिय संगीत वाध्ययंत्र बजा रही थी डियार्डियों ने जो जांकी निकाली उसने भी सभी का ध्यान खीचा उसमें दिखाया गया कि कैसे नारी शक्ती जल थल नव साइबर और स्पेस हर शेत्र में देश की सुरक्षा कर रही है 21 सदी का भारत ऐसे ही विमेन लेट डेवलोपमेंट के मंत्र के साथ आगे बढ़ रहा है साथियों आपने कुछ दिन पहले ही अर्जुन एवर्ड समारों को भी देखा होगा इसमें राश्पती भवन में देश के कई होनहार खिलाडियों और एथलीटों को सम्मानित किया गया है यहां भी जिस एक बात ने लोगों का खुब ध्यान खीचा वो थी अर्जुन पुरस्कार पाने वाली बेटिया और उनकी लाइब जर्नीज इस बार तेरा विमेन एटलिट्स को अर्जुन एवर्ड से सम्मानित किया गया है इन विमेन एक्रिट्स ने अनेकों बड़े टोर्नामेंटों में हिस्सा लिया और भारत का पर्चम लहराया शारिरिक चुनोतिया आर्थिक चुनोतिया इन साहसी और टैलेंटेड खिलाडियों के आगे टिक नहीं पाई बदलते हुए भारत में हर छेत्रे में हमारी बेटिया देश की महलाए कमाल करके दिखा रही है